Angelo Mathews time out controversy. International cricket के इतिहास में पहली बार हुआ है ऐसा बैटर हुआ अनोखे तरीके से आउट। इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी बैटर को टाइम आउट के ज़रिए पवेलियन जाना पड़ा। ICC क्रिकेट विश्व कप 2023 ICC cricket world cup के 38वें मुकाबले में श्रीलंका के अनुभवी बैटर Angelo Mathews को बांग्लादेश के खिलाफ इस अनोखे तरीके से आउट दिया गया है। इंटरनेशनल क्रिकेट के 146 इयर्स के हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई बैटर टाइम आउट के ज़रिए पवेलियन लौटा है। दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में यह वाकया श्रीलंकाई पारी के ट्वेंटी फिफ्थ ओवर का है। इस ओवर की दूसरी गेंद पर सदीरा समरविक्रमा को साकिब उल हसन ने महमूदुल्लाह के हाथों कैच कराकर श्रीलंका का पांचवा झटका दिया था। इसके बाद Angelo Mathews क्रिज पर आए। मैथ्यूज एक मिनट बीस सेकंड के अंदर क्रिज पर पहुंचकर स्टांस लेने की तैयारी कर रहे थे, तभी उनकी हेलमेट में कुछ समस्या आ गई। इसके बाद वो हेलमेट को ठीक करने लगे। इस बीच साकिब ने फ़ील्ड एम्पायर से टाइम आउट की अपील की और एम्पायर ने उन्हें टाइम आउट भी दे दिया। मैथ्यूज और अंपायर के बीच काफ़ी समय तक बहस भी हुई, लेकिन आखिरकार मैथ्यूज को भारी मन से पवेलियन लौटना पड़ा। आखिर क्या कहता है नियम? मेलबोर्न क्रिकेट क्लब रूल के मुताबिक विकेट गिरने के बाद बल्लेबाज के रिटायर्ड होने के बाद नए बल्लेबाज को तीन मिनट के भीतर गेंद खेलने के लिए तैयार रहना चाहिए। मैथ्यूज समय पर पहुँच गए थे, लेकिन क्रीज पर पहुँचने के बाद उनकी हेलमेट में कुछ समस्या हुई, जिसके बाद वह तय समय में स्टांस नहीं ले सके। आउट होने के बाद मैथ्यूज काफ़ी गुस्से में नज़र आए। उन्होंने ग्राउंड से बाहर जाने के बाद हेलमेट और बल्ले पर भी गुस्सा उतारा। मेलबोर्न क्रिकेट क्लब रूल के मुताबिक तीन मिनट का नियम है, बट जो आईसीसी का अभी वर्ल्ड कप टूर्नामेंट चल रहा है, इसमें मात्र दो मिनट का ही टाइम है। साकिब ने क्या कहा? साकिब ने कहा, हमारा एक फील्डर उस समय मेरे पास आया और कहा कि अगर हम अपील करते हैं तो, तो मैथ्यूज को आउट दे दिया जाएगा। जब मैंने ये किया तो एम्पायर ने मुझसे पूछा कि क्या मैं सीरियस हूँ, यह नियमों में शामिल था, मैं नहीं जानता यह सही है गलत, मुझे बस यह लगा कि मैं एक युद्ध में हूँ। वाह, युद्ध था ये तो। ऐसे में मुझे जो भी करना था मैंने किया। इस मामले पर ज़रूर ढेर सारी चर्चाएँ होंगी। आज टाइम आउट से हमें मदद मिली, मैं इस बात को बिल्कुल नहीं नकारता। खेल भावना से जुड़े सवाल पर साकिब ने कहा कि अगर ऐसा है तो आईसीसी को नियम बदल देना चाहिए। उन्होंने कहा, अगर ऐसा है तो आईसीसी को इस पर गौर करना चाहिए और नियम को बदल देना चाहिए। आखिर यहाँ पे गलती किसकी है वो भी इस लास्ट वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि यहाँ पे गलती ना साकिब की है ना ही Angelo Mathews की है, यहाँ पे गलती है एम्पायर की। क्यों, वो अभी लास्ट में आपको बताएँगे। उससे पहले अभी आगे की कहानी सुनिए। वर्ल्ड कप 2023 में बांग्लादेश श्रीलंका मुकाबले में Angelo Mathews का टाइम आउट होना एक बड़ी चर्चा का विषय बन गया। वह क्रिकेट इतिहास के पहले ऐसे बल्लेबाज हैं जो टाइम आउट दिए गए हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि यह अनचाहा रिकॉर्ड आज से 16 साल पहले बंगाल टाइगर के नाम से मशहूर भारतीय पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के खाते में भी जा सकता था। आपको अगर नहीं पता है तो हम आपको वह कहानी यहाँ पे सुनाने जा रहे हैं। साल 2007 में टीम इंडिया दक्षिण अफ्रीका दौरे पर थी। दोनों टीमों के बीच केप टाउन में टेस्ट मैच खेला जा रहा था। मैच के चौथे दिन टीम इंडिया ने अपनी दूसरी पारी में महज छह रन पर ही अपनी सलामी जोड़ी को गंवा दिया था। टीम इंडिया को सहवाग और जाफ़र के इतनी जल्द आउट होने की उम्मीद नहीं थी। चौथे नंबर पर बल्लेबाजी के लिए सचिन तेंदुलकर को आना था, लेकिन वह दक्षिण अफ्रीका की बल्लेबाजी के दौरान लंबे टाइम तक मैदान से बाहर रहे थे। वह निश्चित ओवरों की संख्या होने तक बल्लेबाजी के लिए नहीं आ सकते थे। उधर सौरव गांगुली भी उस वक्त बिना तैयारी के बैठे हुए थे। टेस्ट क्रिकेट में तब क्रिकेट के बाद नए बल्लेबाज के क्रिज में पहुँचने का समय तीन मिनट का था। ऐसे में गांगुली आनन फानन में बल्लेबाजी के लिए जाने की तैयारी करने लगे। उन्हें छह मिनट का समय लग गया। उस दौर में प्रोटियास टीम की कमान ग्रीम स्मिथ के हाथों में थी। अंपायर ने स्मिथ को टाइम आउट लेने के विकल्प के बारे में जानकारी दे दी थी, लेकिन स्मिथ ने खेल भावना दिखाते हुए यह अपील नहीं की और गांगुली टाइम आउट होने से बच गए। तब अगर स्मिथ अपील कर देते तो शायद Angelo Mathews क्रिकेट इतिहास में टाइम आउट होने वाले दूसरे खिलाड़ी बने होते। इस मामले पर मैथ्यूज काफ़ी निराश दिखे। मैथ्यूज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी बात रखते हुए कहा कि साकिब ने जो भी किया वो शर्मनाक है, ऐसा शायद ही कोई टीम करेगी। उन्होंने कहा, साकिब और बांग्लादेश की हरकत बेहद शर्मनाक है। अगर वे इस तरह का क्रिकेट खेलना चाहते हैं तो यह बेहद शर्मनाक है। मुझे नहीं लगता कि कोई और टीम ऐसा करती। मैंने उनसे अपील वापस लेने को भी कहा है, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। मैच के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में Angelo Mathews ने बांग्लादेश पर भड़ास निकाली और कहा, उन्होंने कहा कि अपने 15 इयर्स के इंटरनेशनल क्रिकेट करियर में किसी टीम को इतना नीचे गिरते नहीं देखा। मैंने कुछ गलत नहीं किया। मेरे पास क्रिच पर पहुँचने को खुद को तैयार करने के लिए दो मिनट थे और मैंने ऐसा ही किया है। फिर उपकरण की परेशानी सामने आ जाने के कारण मुझे नहीं पता कि कॉमन सेंस कहाँ गया था, लेकिन साकिब उल हसन और बांग्लादेश ने बहुत ही खराब किया। वो इस तरह का क्रिकेट खेलना चाहते हैं, इतना नीचे स्तर तक गिरना चाहते हैं, मेरे ख्याल से कुछ गलत है। उन्होंने आगे ये कहा कि मैं देरी से नहीं पहुँचा था, देरी तब होती जब मैं दो मिनट से ज़्यादा का समय लेता। लॉ में लिखा है कि आपको दो मिनट के अंदर तैयार होना है और मैं तो क्रिज में 45 या 50 सेकंड में ही पहुँच गया था। मेरा हेलमेट टूट गया और तब भी मेरे पास पाँच सेकंड बचे हुए थे। अंपायर ने हमारे कोच से कहा कि उन्होंने मेरा हेलमेट टूटा हुआ नहीं देखा था। मेरा मतलब है कि मैं बस अपने हेलमेट की मांग कर रहा था। Angelo Mathews ने आगे कहा कि किसी को इतना नीचे गिरते नहीं देखा है। Angelo Mathews ने बांग्लादेश पर जमकर निकाली अपनी भड़ास। श्रीलंका के अनुभवी ऑलराउंडर Angelo Mathews ने बांग्लादेश टीम पर भड़ास निकाली है। क्रिकेट इतिहास के टाइम आउट होने वाले खिलाड़ी पहले जो बने हैं Angelo Mathews, उन्होंने कहा कि अपने पंद्रह साल के इंटरनेशनल कैरियर में किसी टीम को इतना नीचे गिरते हुए नहीं देखा।
उन्होंने आगे कहा कि हमारे पास फुटेज है, वो सब हम प्रोवाइड कराएंगे आईसीसी को और इस बारे में चर्चा क्योंकि मैं समय से पहुंच गया था, मेरे पास टाइम था और उससे पहले ही मेरा हेलमेट ख़राब हो गया था, जिसकी जानकारी मैंने अंपायर को दी और अपने नए हेलमेट मंगाने के लिए कहा। और इसी बीच साकिब उल हसन ने मुझे अपील कर दी टाइम आउट की और एम्पायर ने मुझे टाइम आउट दे दिया। तो मुझे, मेरे पास अभी भी हेलमेट के पहले पहले पाँच सेकंड थे, तो वो हम अपील करेंगे, उसके बाद इस बारे में चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, क्या ये डिसीजन सही था और शकीब उल हसन को ऐसा करना था? क्या ये आउट जो दिया गया है वो सही है क्रिकेट के नियम में या फिर गलत? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में, धन्यवाद।